हेलो बच्चों, आज हम NCERT exercise 7.2 का तीसरा वीडियो है। इसके पहले 1 टू 13 और 14 टू 26 हम डिस्कस कर चुके हैं, उन्हें आप देख लीजिएगा, हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे। आज हम 27 क्वेश्चन नंबर से उठाते हैं। देखिए, जैसा कि पहले भी बताया जा चुका है कि भाई जो इंटीग्रल ना हो उसको टी मान लीजिए, शर्त यह है कि उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए, और उसके बाद उसके पहले शर्त यह है कि डिफरेंशिएशन क्लियर, क्लियर नहीं होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन की हम बात करने जा रहे हैं। I is equal to integral root sine two x into cos two x d x. देखिए नियम यह है कि जो आपको लगे कि ये इंटीग्रल इसका नहीं होता है और ऐसा होता तो इंटीग्रल हो जाता, दिक्कत जो क्रिएट करे वो टी माना जाएगा, और रूट के अंदर की चीज दिक्कत क्रिएट कर रही है तो अगर इसको हम टी मान लेते हैं तो इसका डिफरेंशिएशन दिया है कॉस टू एक्स, वो साइन टू एक्स का डिफरेंशिएशन हम जानते हैं, तो आप किसको टी मानेंगे, let sine two x is equal to t, इसका क्या हो जाएगा two cos two x d x is equal to d t, और हमारे पास cos two x d x लिखा हुआ है तो ऐसा करते हैं हम यहाँ से cos two x d x निकाल लेते हैं, तो आएगा डी टी बाई टू, रख देते उठा करके। So I is equal to integral, ये टी की पावर रूट हो जाएगा और ये हो जाएगा d t by two. Root का मतलब होता है टी की पावर हाफ, और एक्स पावर एन का इंटीग्रल हम जानते हैं x power n plus one upon n plus one, तो टी की power half plus one upon half plus one plus c. अब देखिए ये थ्री बाई टू आएगा, थ्री बाई टू टू कट जाएगा तो वन बाई थ्री अलग हो गया, टी की power three by two plus c, t का मान रख दो वन बाई थ्री, टी बोले तो साइन टू एक्स की power three by two plus c. तो समझ में आ गया होगा सी जो है वो integration कांस्टेंट होता है। ये क्यों लगाया जाता है ये हमने एक्सप्लेन कर रखा है, जहां पर हमने इंटीग्रल को एक्सप्लेन किया था, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी उसका लिंक दे रखा है, उसको देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। अब आते हैं ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन नंबर पे। I is equal to integral cos x upon root one plus sine x. देखो दिक्कत एक तो कर रहा है डिनोमिनेटर, वो भी रूट के अंदर घुसा हुआ बहुत भयंकर चीज, तो इस भयंकर चीज को टी मानेंगे, शर्त यह है इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है जो कि है साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है, तो आप किसको टी मानेंगे, वन प्लस साइन एक्स। अब आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि भाई साइन एक्स का दिया है, वन क्यों क्यों मान रहे हो? देखिए अगर मैं वन को नहीं मानूँगा तो ये वन प्लस टी हो जाएगा, दिक्कत क्रिएट करेगा। अगर वन को टी मान लेते हैं तो वन का डिफ्रेंसिएशन अल्टीमेटली जीरो होता है, तो दिक्कत करेगा नहीं, इसलिए पूरे को टी मानेंगे। किसी फंक्शन को अगर टी मान रहे हैं तो अगर उसके साथ कोई कांस्टेंट है, कोफिशिएंट उसका है, गुणांक है, तो उसको भी टी मानेंगे। और कोई ऐसी चीज प्लस माइनस में लिखी है जिसका डिफ्रेंसिएशन आपको डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, जीरो होता है, तो उसको भी टी साथ मान लेते हैं। इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा cos x d x is equal to d t, और ऊपर already cos x d x है तो इसको रख देंगे d t. So I is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया अंडर रूट टी, इसको ऊपर ले जाओ पहले, तो टी की power minus half d t, इसका इंटीग्रल करो t to power minus half plus one upon minus half plus one plus c, ये वन बाई टू आएगा, टू ऊपर जाएगा, ये टी की पावर वन बाई टू यानी अंडर रूट टी का मान रख दो one plus sine x plus c. इस प्रकार से इसको लगा सकते हैं। ये है ट्वेंटी एट क्वेश्चन, इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद आते हैं ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन। अब आप कहीं बड़ी जल्दी जल्दी बता रहे हैं क्योंकि आप वीडियो को रोक कर इसको देख सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी नाइन्थ है I is equal to integral cot x log sin x, cot x into log sin x dx। देखिए इंटीग्रल में और डिफरेंशिएशन में अगर कहीं लॉग लिखा हुआ है और लॉग का बेस नहीं दिया है तो बेस टी होगा हमेशा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें दिक्कत एक तो लॉग कर रहा है क्योंकि लॉग का इंटीग्रल होता नहीं, तो मैं ऐसा करता हूं लॉग वाली चीज को पूरे को टी मान लेता हूं, शर्त उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। और है वहां पर देखिए, अगर मैं लॉग साइन एक्स को टी मानता हूं तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, लॉग साइन एक्स का one upon sine x into sine x का cos x d x is equal to d t. अब ये ना कहना कहां से होता है, डिफरेंशिएशन आप क्लियर कर लीजिएगा। तो इसका हो जाएगा cot x d x is equal to d t. तो देखिए ये ऊपर कॉट एक्स डी एक्स लिखा हुआ है, तो चाहो तो यहां से डी एक्स भी निकाल सकते हो, d t by cot x. So I is equal to क्या हो जाएगा, ये इसको हमने कुछ माना नहीं था, इसको हमने पूरे को टी माना था, और ये हो जाएगा d t by cot x. Cot x cot x cut जाएगा, तो टी का इंटीग्रल होता है t square by two plus c, t का मान रख दो तो लॉग साइन एक्स का whole square by two plus c. इस प्रकार से इसको इंटीग्रेट करेंगे। एक सेकेंड जरा, ये क्वेश्चन नंबर 29 है। Question number 30, sine x upon 1 plus cos x, I is equal to integral sine x upon 1 plus cos x d x. इसको साफ साफ दिख रहा है, 1 प्लस कॉस एक्स को टी मानोगे, इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट दिख रहा है आपको। मान लेते हैं let 1 plus cos x is equal to t, इसका क्या हो जाएगा minus sine x d x is equal to d t. मेरे पास ऊपर साइन एक्स डी एक्स है, तो आप चाहो तो डी एक्स निकाल लो, साइन अपान में आएगा और इसको काट देगा, या चाहो तो साइन एक्स डी एक्स निकाल लो। अब इतना कैलकुलेशन आपका ठीक होगा हम मानते हैं। इसको करेंगे माइनस डी टी रख देंगे, so I is equal to ऊपर हो जाएगा minus d t upon t, t का मान रख दो तो minus log 1 plus cos x, mod में लिखा जाएगा, ध्यान रखिएगा, plus c. Question number 31, देखो 31 को ध्यान से देखिए और 30 को ध्यान से देखिए, लगभग सेम है। 31 में क्या किया इन्होंने, इसका होल स्क्वायर लिख दिया, तो आप यहां तक सेम लिखेंगे, यहां पर टी स्क्वायर हो जाएगा, बस ये स्टेप चेंज हो जाएगा। इसका इंटीग्रल लॉग में नहीं होगा, इसको ऊपर ले जाओगे तो आएगा माइनस टी की power minus two d t, और इसका इंटीग्रल होगा t power minus two plus one upon minus two plus one plus c. ये माइनस वन आएगा, ये इसको प्लस कर देगा तो ये वन अपान टी हो जाएगा प्लस सी, टी का मान रख दो तो one upon one plus cos x plus c, तो ये लिख देंगे। ये 31 क्वेश्चन नंबर है। 32, 33 थोड़ा सा दिक्कत क्रिएट करते हैं। ये जब अगली एक्सरसाइज आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर इसके मेथड चेंज हो जाएंगे, अभी आपको दिमाग लगाना है। 1 upon 1 plus cot x, जरा ध्यान से देखना, बहुत टेक्निकल नहीं है लेकिन इतना इजी भी नहीं है। 1 plus cot x d x, अब प्रॉब्लम है कि प्रॉब्लम है डिनोमिनेटर। अब डिनोमिनेटर को टी मानेंगे तो ऊपर प्रेजेंट नहीं है कुछ, ठीक है। तो हमारे पास एक सस्ता मद्दा रूल है कि इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करो। देखो अगर इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा cos x upon sine x d x, sine LCM ले लो तो ऊपर हो जाएगा sine x upon sine x plus cos x. यहीं पर गाड़ी फंसती है।
देखो अगली एक्सरसाइज आप करेंगे आगे की तो वहां मेथड आपको मिल जाएगा इसका, इसका एक मेथड होता है, यहां दिमाग लगाइए। देखिए दो चीजें हैं, अगर मैं इसको टी मानता हूं, ध्यान से देखिएगा, तो इसका डिफ्रेंसिएशन आएगा cos x minus sine x। अपनी जानकारी के लिए लिखे दे रहे हैं cos x minus sine x, यानी मैं या इसको यहां कहीं लाने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं करूं कैसे? मैं अगर cos x प्लस कर देता हूं, माइनस कर देता हूं, तो एक cos x एक्स्ट्रा आता है, तो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो ध्यान से, अगर मैं इसको टू साइन एक्स कर दूं और वन अपान टू अलग कर दूं तो कोई दिक्कत है नहीं है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। देखिए टू साइन एक्स को मैं लिख देता हूं, जरा देखिएगा, sine x plus cos x और माइनस और ब्रैकेट कर दे cos x minus sine x, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही होगी। अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो sine x plus cos x minus cos x plus sine x, cos x cos x cut जाएगा और साइन साइन टू टाइम्स आ जाएगा, वही चीज लिखी हुई है। और जो अपान की चीज है उसको अलग अलग लिख देते हैं, मतलब इसके नीचे अलग कर देते हैं sine x plus cos x और इसके नीचे अलग कर देते हैं sine x plus cos x. यहां तक बात समझ में आ गई होगी। अब आप कहेंगे साहब ये जुगाड़ टेक्नोलॉजी कैसे लगेगी, ये लगानी ही पड़ेगी आपको, लेकिन अगले एक्सरसाइज जब आप पढ़ेंगे अगले चैप्टर्स में तो वहां इसका एक मेथड लिखा होगा, उसको फिलहाल यहां एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, यहां दिमाग ही लगाना पड़ेगा। और दिमाग कहां से लगा कि इसको टी मानने पर जो हमको चाहिए था वो हमको लाना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको दिख रहा है ये कट जाएगा तो ये आ जाएगा वन बाई टू, ये वन होगा, ये माइनस, ये आएगा cos x minus sine x upon sine x plus cos x d x. तो पहली बात तो इसका तो वन अलग हो जाएगा, तो वन का इंटीग्रल तो हो गया x minus one by two, इसका इंटीग्रल करना है cos x minus sine x upon sine x plus cos x d x. अब थोड़ा डायरेक्ट करता हूं मैं, इसको टी एज्यूम करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है तो ये वन अपान टी आएगा, इसका लॉग टी हो जाएगा, तो आएगा one by two x minus one by two log mod sine x plus cos x plus c. तो डायरेक्ट कर सकते हैं आप, एज्यूम करेंगे आप, लेकिन डायरेक्ट कर सकते हैं आप। ये थर्टी टू क्वेश्चन नंबर है। <clears throat> थर्टी थ्री अपने आप करेंगे आप, उसमें टेन लिखा है, टेन वाले को साइन कॉज में करके उसको एडजस्ट करिएगा, तो थर्टी थ्री हम आपको दे रहे हैं अपने आप करने के लिए, इसको सेल्फ करिएगा, सेल्फ, ठीक है। Thirty four, I is equal to integral root tan x upon sine x cos x. थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, दिक्कत कौन कर रहा है। अब आप कहेंगे डिनोमिनेटर में दो भाई साहब हैं, साइन भी है कॉस भी है, रूट के अंदर टेन है, तो दिक्कत तो रूट कर रहा है बड़ी भयंकर रूप से। अगर मैं टेन को टी मान लेता हूं, मान लेता हूं तो इसका डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स होता है, जो कि प्रेजेंट दिख नहीं रहा लेकिन आधा दिख रहा है। One upon cos x sec x लिखा हुआ है, तो ऐसा करते हैं, अगर मैं डिनोमिनेटर को कॉस से मल्टीप्लाई कर दूं, डिनोमिनेटर को कॉस से मल्टीप्लाई कर दूं, तो ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स और ये ऊपर जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। लेकिन हमारे घर की खेती है नहीं, अगर मैं इसको कॉस एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो कॉस एक्स से डिवाइड भी करना पड़ेगा ना। जरा डिनोमिनेटर को ध्यान से देखिएगा, मैंने डिनोमिनेटर में क्या किया, साइन एक्स इंटू इसको लिख दिया कॉस स्क्वायर एक्स, यानी मैंने कॉस से मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों? क्योंकि ये ऊपर जाके सेक स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा और एक कॉस से डिवाइड भी कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। हमने दिमाग कहां से लगाया? बोले आपको तो आता था। ठीक है, हमें आता था। हमने दिमाग ये लगाया कि टेन को टी मानने पर इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए, जो कि नहीं है, उसको प्रेजेंट किया हमने। अब देखो ध्यान से, ये कॉस स्क्वायर ऊपर गया तो ऊपर लिखा है रूट टेन एक्स और नीचे ये लिखा है टेन एक्स, और इंटू ये कॉस स्क्वायर चला गया ऊपर, ये रूट इस पे चढ़ जाएगा तो ये आ जाएगा one upon root tan x into sec square x d x. साफ साफ दिख रहा है कि टेन एक्स का डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। मान लो टेन एक्स को t, let tan x is equal to t, जिसका क्या हो जाएगा sec square x d x is equal to d t. ऊपर sec square x d x present है, so I is equal to ऊपर हो जाएगा डी टी, नीचे हो जाएगा रूट टी, और नीचे वाली चीज ऊपर जाएगी, लॉग रूट टी मत लिख देना, ये ध्यान रखिएगा, लॉग केवल वन अपान एक्स के लिए होता है। ये टी की power minus half d t, इसको इंटीग्रेट कर दो, t to power minus half plus one, minus half plus one plus c, ये वन अपान टू बाहर आएगा, ये रूट टी हो जाएगा, टी का मान रख दो two under root tan x plus c. इस प्रकार से थोड़ा सोचना पड़ेगा कि किसको टी मानने पर उसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, वो प्रेजेंट नहीं है <coughs> तो कहां से उसको प्रेजेंट किया जाए, ये देखना पड़ेगा। ये थर्टी फोर क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा। इसके बाद आते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। <coughs> राइटिंग थोड़ी गड़बड़ है, अब उसको अब इस एज में इंप्रूव नहीं किया जा सकता, इसलिए हम बोलते भी जाते हैं हम क्या लिख रहे हैं, और आप सुनते भी जा रहे होंगे हम क्या बोल रहे हैं। बोलते साफ हैं, उसमें तुतलाते नहीं है, ठीक है, हाँ ठीक है। थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, I is equal to integral one plus log x का whole square one plus log x का होल स्क्वायर बाई एक्स। देखो एक तो दिक्कत लॉग करता है क्योंकि लॉग का डिफरेंशिएशन प्रेजेंट नहीं है, ये तो मान लो लॉग एक्स को टी मानना पड़ेगा, और लॉग एक्स को टी मानेंगे तो इसका differentiation one by x present है, और हमने कहा था किसी को टी मानते हैं तो अगर उसके साथ कोई कोफिशिएंट है, कोई कांस्टेंट टाइप का, तो उसको भी मानेंगे, और उसके साथ कोई ऐसा फंक्शन प्लस में लिखा है जिसका डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो हम पूरे अंदर वाली चीज को टी मान लेते हैं। One plus log x is equal to t, base यहां पर ई होगा तो वन का जीरो, लॉग एक्स का one upon x d x is equal to d t. तो चाहो तो one upon x d x निकाल लो और चाहो डी, केवल डी एक्स निकाल लो, दोनों चीजें आप कर सकते हैं जिसमें आपको कैलकुलेशन इजी लग रहा हो। तो I is equal to t square और ये हो जाएगा x d t upon x, x x cut गया, और टी स्क्वायर का integral t cube by three, t का मान रख दो, क्या आएगा वन प्लस लॉग एक्स का whole cube by three plus c. ये थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन नंबर है। ये पहली एक्सरसाइज है जिसमें कुछ क्वेश्चन कम से कम हैं भी इंटीग्रल में, वरना आप जानते हैं NCERT में क्वेश्चन का टोटा बहुत होता है। थर्टी सिक्स क्वेश्चन कह रहा है I is equal to integral x plus one x plus log x का whole square by x d x. अब जो दिक्कत तो आपका ब्रैकेट वाली चीज ही कर रहा है, अब दिक्कत तो भी कर रहा है, लेकिन इसको टी मानेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट दिख भी रहा है। तो हमने क्या किया, अब आप कहेंगे आपको बड़ी जल्दी दिख जाता है, आपको भी दिखना चाहिए। वन का एक्स, वन एक्स का होता है वन, लॉग एक्स का one upon x, d x is equal to d t. LCM लेंगे तो क्या आएगा, x plus one upon x d x is equal to d t. तो जहां डी एक्स आएगा वहां लिखेंगे x upon x plus one d t. जानबूझ के लिखा हमने, वैसे तो x plus one upon x हमारे पास लिखा हुआ था, लेकिन कंफ्यूजन ना हो इसलिए डी, डी एक्स निकाला है। So I is equal to, ऊपर एक्स प्लस वन को हमने छेड़ा नहीं था, इसको टी माना था तो टी स्क्वायर, नीचे एक्स लिखा है, और ये हो जाएगा x upon x plus one d t. X x cut गया, एक्स प्लस वन कट गया, टी स्क्वायर का integral t cube by three, t का मान रख दो उठा करके, तो क्या आएगा एक्स प्लस लॉग एक्स का whole cube by three plus c. इस प्रकार से इसको निकालेंगे। इसके बाद ये क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। अब थर्टी सेवन देखिए।
डिफ्रेंसिएशन एक बार जरूर कर लीजिएगा, उसके वीडियोस पड़े हुए हैं हमारे, इसमें चेक कर सकते हैं, बाय Atma Academy आपको मिल जाएंगे। 37 देखिए, I is equal to integral x cube sine tan inverse x power 4 upon 1 plus x power 8 dx। देखो एक तो दिक्कत है साइन का एंगल जो कि होना चाहिए x, इसको t मानना पड़ेगा। Let tan inverse x power 4 is equal to t, इसका क्या होगा 1 upon 1 plus x power 8, इसका आएगा four x cube d x is equal to d t. आप जानते हैं tan inverse x का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो होता है 1 upon 1 plus x square, ठीक है। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो एक्स पावर 8 आ जाएगा, और चूंकि एक्स की जगह कुछ और लिखा है तो उसको फिर डिफ्रेंसिएशन करते हैं। तो जहां डी एक्स है वहां क्या लिखेंगे, 1 plus x power 8 upon four x cube d t, रख दो उठा करके। So I is equal to, हमने इसको कुछ माना नहीं है, इसको लिखा रहने दो, इसको टी माना है तो ये साइन टी हो जाएगा, नीचे कुछ माना नहीं है मत करो कुछ, और इसको करेंगे 1 plus x power 8 upon four x cube d t. X cube से क्यूब कट गया, ये पूरा कट गया, वन बाई फोर बाहर हो गया, वन बाई फोर, और ये साइन टी हो गया। <clears throat> साइन टी का इंटीग्रल माइनस कॉस टी होता है, टी का मान रख दो तो minus one upon four cos t है tan inverse x power four plus c. ये 37 क्वेश्चन नंबर है। राइटिंग समझ में आ रही होगी क्योंकि मेरे समझ में आ रही है, इसलिए आपकी आ ही रही होगी, ठीक है। अब आते हैं 38 क्वेश्चन नंबर, <clears throat> ये नोट कर लीजिए। जहां पर प्लस सी लिखिएगा वहां लिख देना where c is a constant of integration. क्यों अप्लाई करते हैं ये आपको इंट्रोडक्शन ऑफ इंटीग्रल में बताया जा चुका है, उसको दोबारा नहीं बताया जा रहा है। 38 क्वेश्चन नंबर देखिए, I is equal to integral ten x to power 9 plus ten to power x log ten to base e understood हो जाएगा, बेस ई लिखा भी हुआ है, whole upon x to power 10 plus ten to power x. साफ साफ दिखा, दिख रहा होगा इसका पूरा का पूरा डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है। तो आप किसको टी मानेंगे, x power 10 plus ten to power x को टी मानेंगे, इसका आएगा ten x power 9 plus eight power x का डिफ्रेंसिएशन होता है eight power x log eight base e d x is equal to d t, तो ये पूरी चीज़ डी टी हो जाएगी ऊपर वाली चीज़। So I is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया टी, वन अपॉन टी का इंटीग्रल हम पढ़ चुके हैं, log t plus c, t का मान रख दो, log mod x power ten plus ten to power x plus c. And the last question of the exercise that is 39। So note कर लीजिए, I is equal to integral 1 upon sine square x into cos square x dx। देखिए तरीके बहुत सारे इसके हैं, इसको सेक स्क्वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं, नीचे टेन ले आएंगे, ऊपर सेक स्क्वायर लाएंगे, टेन को टी मान लेंगे। लेकिन हमको मालूम है कि sine square x plus cos square x अगर ऊपर लिख दें तो उसको लिख सकते हैं 1 की जगह, तो हम चाहें तो ऊपर लिख सकते हैं sine square x plus cos square x, और नीचे जो sine square x cos square है उसको अलग अलग कर दें, sine square x cos square इसके नीचे, sine square x cos square x इस एक मिनट जरा इसको ऐसे ना करिए, एक स्टेप शो कर दीजिए पहले। ऊपर जो 1 है, 1 की जगह sine square x plus cos square x लिखा जा सकता है क्योंकि इसका रिश्तेदार है। इसको कैंसिल मत कर देना क्योंकि मैथमेटिक्स आप लोगों को बड़ी स्ट्रांग रहती है, कैंसिल कर भी देते हैं आप। इसको अलग अलग कर दें, अगर हम साइन स्क्वायर एक्स के नीचे अलग कर दें इसको, sine square x into cos square x और प्लस कॉस स्क्वायर एक्स के नीचे अलग कर दें इसको, sine square x into cos square x d x. यहाँ से साइन कट गया, यहाँ से कॉस कट गया। 1 अपॉन कॉस स्क्वायर एक्स क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, तो ये सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा और ये कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब आपको इंटीग्रल मालूम है, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल टेन एक्स होता है और कॉसेक स्क्वायर का माइनस कॉट एक्स होता है प्लस सी। इस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं। तो this is the end of this exercise. Next video, next exercise. Okay, thank you.